हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं विक्की आप सबका स्वागत करता हूं literature_planet पे। हम इस वीडियो में जानेंगे प्रोनाउन के रूल के बारे में। पिछले वीडियो में हमने जाना था प्रोनाउन के पहचान, प्रोनाउन की डिफिनीशन, प्रोनाउन के काइंड्स। आइए इस वीडियो में जानते हैं हम नियम के बारे में। तो पहला नियम है कि किसी भी प्रोनाउन का पर्सन, नंबर और जेंडर, खूब ध्यान से देखिएगा, किसी भी प्रोनाउन का पर्सन, नंबर, जेंडर पूर्ववर्ती नाउन के ही अकॉर्डिंग आता है। यानी कि एक सेंटेंस में अगर प्रोनाउन आ रहा है कहीं-कहीं तो वो अपने पूर्ववर्ती नाउन के अकॉर्डिंग ही आएगा। जैसे यहां पे ये है प्रोनाउन, तो ये प्रोनाउन तभी आएगा अपने पूर्ववर्ती नाउन के अकॉर्डिंग, या यूं कह सकते हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। ठीक है, अब देखिए इसके एवरी के बाद में लगा हुआ है son, every son should obey his parents. तो हम सिर्फ फोकस करेंगे किस पर? प्रोनाउन पर फोकस करेंगे। ठीक है, कि ये प्रोनाउन किसके अकॉर्डिंग आएगा। तो क्या कह रहा है कि प्रोनाउन का पर्सन, नंबर एवं जेंडर, पर्सन, नंबर एवं जेंडर। देखिए सन है इसलिए हिज आया है यहाँ पे, सन सिंगुलर है इसीलिए his singular आया है, ठीक है ना। और, अ, जेंडर, जेंडर देख ले, सन के लिए ये क्या आता है, हिज आएगा। तो क्या कह रहा है कि प्रोनाउन के पर्सन, नंबर, जेंडर जो है वो नाउन के अकॉर्डिंग ही आएगा, अपने पूर्ववर्ती नाउन के। पूर्ववर्ती मतलब पहले आने वाली। चलिए एक और लिख सकते हैं हम एवरी के साथ में, every boys should obey their parents. ये भी हो सकता है क्योंकि एवरी के बाद में, एवरी के बाद में सिंगुलर और प्लूरल दोनों नाउन आ सकता है अकॉर्डिंग टू सेंस। ठीक है, all the boys must do their duties, all the boys must do their duties. देखिए बॉयज के अकॉर्डिंग आने वाला जो प्रोनाउन है वो क्या हो जाएगा, वो प्लूरल रहेगा। ठीक है ना। तो ये नियम हमारा कहता है कि अगर कोई प्रोनाउन आया है एक सेंटेंस में तो वो किसके अकॉर्डिंग आएगा, अपने पहले आए हुए नाउन के अकॉर्डिंग वो प्रोनाउन आएगा। ठीक है, तो आइए अब हम जानते हैं हमारे, हमारा दूसरा रूल। तो हम देखते हैं हमारा दूसरा नियम कि अगर सब्जेक्ट में singular noun and singular noun, singular noun and singular noun, और इन दोनों के पहले क्या आया है, ईच या एवरी। खूब ध्यान से देखिएगा, ईच या एवरी। खूब ध्यान से देखिएगा कि अगर दो सिंगुलर नाउन किससे जुड़े हुए हो, एंड से जुड़े हैं, और इन दोनों के पहले क्या आया हो, चाहे ईच आया हो चाहे एवरी आया है, तो इसके बाद में जितने भी प्रोनाउंस आएंगे प्रोनाउन, जितने भी प्रोनाउंस आएंगे वो सभी क्या होंगे, सिंगुलर नंबर में होंगे। तो नियम हमारा फिर से देखिए क्या कह रहा है कि अगर दो सिंगुलर नाउन, ये सिंगुलर नाउन और ये सिंगुलर नाउन किससे जुड़े हुए हैं, एंड से जुड़े हुए हैं, और इन दोनों के पहले, दोनों सिंगुलर नाउन के पहले ईच या एवरी आया हो, तो इस सेंटेंस में आने वाले जितने भी प्रोनाउंस हैं वो सभी सिंगुलर नंबर में होंगे। जैसे each boy
And each teacher.
And
Each teacher
each teacher
was busy
was
busy in the work in his work.
Busy in his work. देखिए क्या लिखा है, each boy and each teacher, each boy and each teacher was busy in his work. तो यहां पे देखिए सिंगुलर नाउन एंड से जुड़ा हुआ है, टीचर भी क्या हुआ हमारा सिंगुलर नाउन, और ये जब एंड से जुड़े हुए हैं, ये एंड से जुड़ा हुआ है, लेकिन इन दोनों के पहले, इन दोनों नाउन के पहले क्या आया है, ईच आया है। तो आने वाला जो प्रोनाउन है इनके अकॉर्डिंग वो क्या आएगा, वो सिंगुलर आएगा। ठीक है, तो बढ़ते हमारे रोल नंबर दो, दो था, रोल नंबर तीन। तो देखते हैं ये कंजक्शन है, ये एक कंजक्शन है, आइदर और, नाइदर नॉर और नॉर, इनके साथ में दो सिंगुलर नाउन। देखिए ये आइदर रहा, इसके बाद में सिंगुलर नाउन और इसके बाद में सिंगुलर नाउन, अगर ऐसे जुड़े हुए हैं, मतलब दो सिंगुलर नाउन आइदर, आइदर और नाइदर नॉर और और से अगर जुड़े हुए हैं, तो आने वाले जितने भी प्रोनाउन हैं वो सभी सिंगुलर नाउन में होंगे, हमेशा सिंगुलर प्रोनाउन, सिंगुलर प्रोनाउन में आएंगे। देखिए जैसे लिखा हुआ है कि सीता और रीता, दो सिंगुलर नाउन है, ये भी सिंगुलर नाउन, ये भी सिंगुलर नाउन, जुड़ा किससे है, कंजक्शन और से जुड़ा हुआ है। तो आने वाले जितने भी प्रोनाउन हैं वो सभी सिंगुलर आएंगे। देखिए यहां पे ये प्रोनाउन देखिए, ये किसके अकॉर्डिंग आया है, इन्हीं के अकॉर्डिंग आया है। और क्यों आया है, क्योंकि दो सिंगुलर नाउन और क-, और कंजक्शन से जुड़े हुए हैं। तो ये भी देख लेते हैं कि यहां पे सिंगुलर क्यों आया। और मतलब होता है अथवा, या तो सीता या तो रीता अपने भाई को पढ़ा रही है, मतलब सीता अथवा रीता, मतलब दोनों में से कोई एक अपने भाई को पढ़ा रही है, तो यहां पे हर आना वाजिब है बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट देखते हैं आइदर सोहन और मोहन। तो आइदर और से, आइदर और से दो सिंगुलर नाउन जुड़े हुए हैं, ये भी सिंगुलर नाउन और ये भी सिंगुलर नाउन। आइदर और, आइदर सोहन और Mohan has bought his pen. तो आइदर और से दो सिंगुलर नाउन जुड़े हुए हैं, इसीलिए आने वाले जितने भी प्रोनाउन हैं वो सभी क्या होंगे, सिंगुलर होंगे। और सिर्फ प्रोनाउन ही सिंगुलर नहीं होंगे, वर्ब भी सिंगुलर होगा। इसी के साथ में क्या लगा हुआ है, हैज लगा हुआ है, ठीक है। और प्रोनाउन भी हमारा क्या है, सिंगुलर है। नाइदर प्रमोद नॉर कमला। कल मैंने बात किया था कि आइदर और, आइदर और, या तो सोहन या तो मोहन, दोनों में से कोई एक, दोनों में से कोई एक। तो भाई चाहे सोहन या मोहन ने अपनी कलम खरीदी, तो कितने लोगों, कितने लोगों ने कलम खरीदा, सिर्फ एक लोगों ने। सीता और रीता, इन दोनों में से कोई एक क्या कर रही है, अपने भाई को पढ़ा रही है। कितने लोग पढ़ा रहे हैं, एक, इसीलिए यहाँ पे सिंगुलर यूज हुआ प्रोनाउन, यहाँ भी सिंगुलर प्रोनाउन यूज हुआ। देखिए नाइदर प्रमोद नॉर कमला, ना तो कमला ने ना तो Pramod has learned his lesson, दोनों में से किसी ने नहीं अपने पाठ याद किए। अब बताइए इसमें से कितने लोगों की बात हो रही है, जीरो की। और जो जीरो की बात होती है, जो जीरो होता है वो हमेशा अपने आप में सिंगुलर ही होता है। तो जब कोई नहीं है, जब कोई नहीं काम कर रहा है, मतलब जीरो है, और जीरो के अकॉर्डिंग क्या आ गया यहाँ पे, यहाँ पे हिज आ गया। क्यों? क्योंकि जीरो हमेशा singular noun, singular pronoun contain करता है, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं हमारा अगला नियम, हमारे अगले प्रोनाउन के नियम की तरफ। तो हमारा अगला नियम यह कहता है कि अगर एक ही सेंटेंस में फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन तीनों प्रोनाउन आ जाते हैं तो उनका सीक्वेंस क्या होगा, कैसे हम उनको रखेंगे, क्या हम ऐसे ही रख देंगे first person, second person, third person को, क्या कोई नियम है? तो हाँ, उसका नियम है कि अगर सेंटेंस पॉजिटिव सेंस में है, मतलब सेंटेंस में ड्यूटी या ऑब्लिगेशन या गुड थिंग, ठीक है, इसकी बात हो रही हो, मतलब कर्तव्य की बात हो रही है, ऑब्लिगेशन मतलब भी कर्तव्य, तो गुड थिंग्स मतलब अच्छा सेंस है, सेंटेंस में कोई निगेटिव थॉट्स नहीं है, है ना, तब उसका सीक्वेंस क्या होना चाहिए, टू थ्री वन का होना चाहिए। और अगर सेंटेंस में कोई निगेटिव, निगेटिव थॉट्स की बात हो रही है, ठीक है ना, जैसे किल करने की बात हो रही है या किसी को थ्रेट करने की बात हो रही है, मतलब डराने धमकाने की बात हो रही है, तब वन टू थ्री के सेंस में, वन टू थ्री के सीक्वेंस में जो प्रोनाउंस हैं वो रखे जाएँगे, ठीक है ना। देखते हैं example, you he and I, यहाँ पे कॉमा रहेगा, you he and I, you he and I are best friend. ये आर जो है इन तीनों की वजह से आया है, ठीक है ना। You, he and I are best friends, तुम तीनों, मतलब देखिए अब बेस्ट फ्रेंड होना तो कोई बहुत गलत बात नहीं है, नहीं ये गुड थिंग्स है, ठीक है ना। तो you, he and I, you second person का, ही थर्ड पर्सन का और आई जो है वो फर्स्ट पर्सन का, तो टू थ्री वन के सीक्वेंस में ये रखा गया। इसको भी देखते हैं, you and I must go there, you and I must go there. देखिए you second person का और आई फर्स्ट पर्सन का, बीच में जरूर नहीं है कि टू थ्री वन तीनों आए, अगर बीच में तीन मिस, मतलब थ-, जो, अ, थर्ड पर्सन का है वो मिस भी है तो कोई दिक्कत नहीं, उसका सीक्वेंस नहीं बदलेगा, ठीक है। जैसे थ्री एंड वन, तो देखिए यहाँ पे टू मिसिंग है, two three one, two three one, two three one, इसमें थ्री मिसिंग है, इसमें टू मिसिंग है, थ्री वन आ गया, ठीक है ना। चलो इसमें टू वन, अब इसमें बीच में थ्री मिसिंग है, ओ सॉरी
Four one three नहीं टू।
थ्री, इसमें वन मिसिंग है, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है, सीक्वेंस वही रहेगा। He and I can never go there, हम तीनों लोग वहां नहीं जा सकते हैं। देखो इसमें ये निगेटिव चीज है तो, लेकिन इसमें एकदम क्लियर नहीं किया गया कि कौन सी निगेटिव, हो सकता है कहीं गलत जगह पे जाना हो किसी को, लेकिन वो कह रहा है कि हम तीनों वहां कभी नहीं जा, जाते हैं, ठीक है ना। तो इसमें क्लियर नहीं किया गया है। जहां सेंटेंस में क्लियर कर देगा कि निगेटिव बातें हो रही हैं, वहां पे किल करने की, थ्रेट करने की या कुछ भी करने की जो निगेटिव कैपेबिलिटी रखती है, वहां हम वन टू थ्री के सेंस में रखेंगे। अगर बिल्कुल क्लियर नहीं किया गया है तब हम टू थ्री वन के ही सीक्वेंस में इनको रखेंगे। You and he can do this work, तुम और मैं ये काम कर सकते हैं। अच्छा, और ये भी देख लेते हैं कि वो जो निगेटिव वाले सेंटेंस हैं वो कौन से हो सकते हैं। I, you and Ram, one two and three, one two and three are going to kill him. अब देखिए यहाँ पे किल करने जा रहे हैं ना, किसको, उसको मारने के लिए जा रहे हैं हम, तो इसलिए सेंटेंस हमारा क्या कैरी कर रहा है, वन टू थ्री के सीक्वेंस में प्रोनाउन को कैरी कर रहा है, ठीक है। You and they, you and they, ये, ये भी क्या है, टू और थ्री, यहाँ पे वन मिसिंग है। तो जो सीक्वेंस यहां था, जो रूल यहां था कि बीच में कोई एक मिस हो सकता है लेकिन सीक्वेंस मिस नहीं हो सकता है, इसीलिए हम क्या लिखेंगे टू थ्री, मतलब you and they try to commit suicide. Suicide करना भी एक प्रकार का क्या है, एक निगेटिव कैपेबिलिटी है, ठीक है ना। अच्छा, तो इस रूल में हमने क्या सीखा, जब निगेटिव चीजें रहेंगी सेंटेंस में, निगेटिव, तब हमारा प्रोनाउन किस सीक्वेंस में रहेगा, टू वन टू थ्री। जब पॉजिटिव रहेगा तब हमारा प्रोनाउन किस सीक्वेंस में रहेगा? टू थ्री वन के सीक्वेंस में रहेगा। आइए अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले नियम की तरफ। तो हमारा अगला नियम यह कहता है कि अगर फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन तीनों पर्सन जो है वो एक साथ आ जाए, ये नियम तो हमने पढ़ा, लेकिन जो आने वाले प्रोनाउंस हैं वो जो यूज होंगे वो किस पर्सन के अकॉर्डिंग यूज होंगे। जैसे सेंटेंस देखिए लिखा हुआ है कि, अ, जैसे फर्स्ट पर्सन था कि, उम, you I and he do are your या हिज वर्क। तो देखिए हमने, हम ये तो सीख गए कि अगर सेंटेंस में पॉजिटिव सेंस है तो हम इसका सीक्वेंस टू थ्री वन में रखेंगे। चलिए ये तो क्लियर हो गया, लेकिन इसके बाद में जो आने वाला प्रोनाउन है, जैसे ये possessive, possessive pronoun you and you I and he, तुम, मैं और वह अपना काम करेंगे। तो ये जो अपना है, ये वाला जो प्रोनाउन यूज होगा ये किसके अकॉर्डिंग यूज होगा? ये ही के अकॉर्डिंग यूज होगा कि योर के अकॉर्डिंग यूज होगा कि आई के अकॉर्डिंग यूज होगा? तो देखिए वन टू थ्री, सबसे बड़ा कौन? वन, उसके बाद टू, उसके बाद थ्री। सेंटेंस में देखेंगे जो ऊंची जाति का होगा, ऐसे समझेंगे जो ऊंची जाति का होगा, अगर एक सेंटेंस में तीनों आए हैं, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, और सबसे ऊंची जात का कौन है? आई और वी, उसके बाद यू एंड यू, उसके बाद ही सी इट और ये सर, ठीक है। अगर एक सेंटेंस में तीनों आए हैं, जो सबसे बड़ा होगा, जो सबसे ऊपर होगा, उसी के अकॉर्डिंग उसका आगे का प्रोनाउन यूज होगा। अगर देखिए वन टू थ्री मान लीजिए तीनों आए हैं, तो हमेशा फर्स्ट पर्सन के प्रोनाउन उसमें यूज होंगे। अगर सिर्फ सेकंड और थर्ड पर्सन ही आया है एक सेंटेंस में, तो हमेशा सेकंड पर्सन का प्रोनाउन यूज होगा, और अगर थर्ड पर्सन का आया है तो भाई थर्ड पर्सन का तो यूज होगा ही उसमें, ठीक है ना। तो वन टू थ्री अगर ये तीनों पर्सन आए हैं तो सबसे पहले वन, वन के अकॉर्डिंग, मतलब फर्स्ट पर्सन के अकॉर्डिंग जितने भी वो है, अ, प्रोनाउंस है वो यूज होंगे। अगर फर्स्ट नहीं आया है तब सेकंड पर्सन का, और वही चीज यहां पे लिखी हुई है, ठीक है ना। तो एग्जांपल देख लेते हैं, Pramod and I should learn our lesson. अब मुझे यह बताना है कि प्रमोद थर्ड पर्सन का और आई फर्स्ट पर्सन का, तो इसमें ऊंची जात का कौन है सबसे, तो उसमें आई है ना, तो आई के अकॉर्डिंग क्या आ गया, आर आ गया, ठीक है ना। अच्छा, यू एंड प्रमोद देखते हैं, you and Pramod should read your books, तो यू सेकंड पर्सन का और प्रमोद थर्ड पर्सन का, तो जो सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन में ऊंचा कौन है, ऊंचा है यू, तो यू के अकॉर्डिंग क्या आ गया, योर आ गया, ठीक है ना।
You and I have done our task, you and I have done our task, ये भी सेकंड पर्सन का, ये फर्स्ट पर्सन का। तो अब इसमें ऊंची जात का कौन है? इसमें ऊंची जात का है आई, तो आई के हिसाब से हमारा आ गया आर आ गया। तो ठीक है, आइए अब हम बढ़ते हैं हमारे अगले नियम की तरफ। इस नियम में एक चीज और हमें जानना है कि अगर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों एक साथ आए हैं तो वो जो प्रोनाउन है वह हमेशा प्लूरल वाला यूज होगा। कैसे? देखिए, जैसे लिखा हुआ है कि Pramod and I should learn our lesson, तो यहां पे माई भी तो हो सकता है, माई भी तो हो सकता है ना। क्यों? क्योंकि हम, हमारा नियम यह कहता है कि ऊंची जात वाले प्रोनाउन ही यूज होंगे, तो आई का प्रोनाउन माई भी तो है, यहां पे आर क्यों यूज हो रहा है? तो ऐसा माना जाता है कि जब ये प्रमोद और आई मिलके क्या हो जाते हैं, ये, ये दोनों क्या हो जाते हैं, प्लूरल बन जाते हैं। तो इन्हीं प्लूरल के हिसाब से ये जो प्रोनाउन आएगा ये आएगा हमेशा प्लूरल प्रोनाउन। ठीक है, फिर से देखते हैं कि इस नियम में एक्चुअल है क्या। अगर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड तीनों पर्सन एक साथ आए हैं तो इसके बाद आने वाला जो भी प्रोनाउन यूज होगा वह प्लूरल नंबर का होगा। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो और ये जो क्लास है वो समझ में आई है तो प्लीज एक लाइक, और अभी तक चैनल पे पहली बार आए हैं तो please subscribe the channel and press the bell icon. All the best.